नमस्कार, मैं neeta sharma एक और रेसिपी के साथ आज मैं लेकर के आई हूँ पाव भाजी। पाव भाजी हम बहुत ही सरल तरीके से घर पे बनाएंगे। चलिए तो फिर स्टार्ट करें। सबसे पहले हम आपको बताते हैं सब्जियों को बॉईल करना। ये मैंने सब्जियों को पहले से काट के रखा है। कच्चे आलू लिए हैं मैंने, बहुत छोटे-छोटे से टुकड़े काटे इसके मैंने। और साथ ही लिए मैंने यहाँ पर गाजर, इसे भी हमने टुकड़ों में काट लिया है। एक बर्तन में डाल देते हैं गाजर को और साथ ही डाल देंगे कटा हुआ गोभी। ये मैंने फूल गोभी लिया है, इसे भी बहुत बारीक काट के लिया है। अब ये आलूओं को भी हम इसमें डाल देते हैं और थोड़ा सा पानी डाल करके सबसे पहले इन्हें हम बॉयल करेंगे। पाँच से छः मिनट तक हम मीडियम गैस पर इसे रख देंगे, ये आसानी से बॉयल हो जाएगा। सब्जी अच्छे से बॉयल हो चुकी है। अब ठंडा होने के लिए इनका इंतज़ार नहीं करेंगे, क्योंकि ठंडे होने के बाद आलू हमारे और सब्जियां मैश नहीं होती हैं, इसलिए इसका निकाल देते हैं। अभी हम पानी, पानी निकालने के बाद उसी बर्तन में, उसी बर्तन में हम ये आलूओं को मैश करने वाला है, इसको लेते हैं और दबा दबा कर अच्छे से सब्जी को हम पहले मैश कर देंगे। क्योंकि पाव भाजी है तो सब्जियों को अच्छे से मैश होना बहुत ज़रूरी है, इसलिए हम जितनी सब्जियों को मैश करेंगे उतनी ही भाजी हमारी बन करके तैयार होगी। ये आलू, गाजर और गोभी मैश हो चुके हैं, इन्हें एक साइड रख देते हैं। अब कढ़ाई में डालते हैं हम थोड़ा सा बटर। बटर की मात्रा थोड़ी यहाँ ज़्यादा लेंगे, भाजी में जितना बटर पड़ेगा उतनी ही भाजी हमारी स्वादिष्ट होगी। थोड़ा सा गर्म होने लगे तभी डाल देते हैं हम जीरा। जीरा हल्का सा तड़कने लगे, अब डालेंगे लहसुन और अदरक का पेस्ट, इसको भी भून लेते हैं। साथ ही डाल देंगे पाव भाजी मसाला। थोड़ा सा पाव भाजी मसाला हम अभी डालेंगे और थोड़ा डालेंगे हम बाद में। बटर के साथ डालने से मसाले का स्वाद और बढ़ जाता है। साथ ही डाल देंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च और ये कटा हुआ प्याज। प्याज को भी मैंने बहुत बारीक काटा है। प्याज थोड़ा सा भुनने लगे तभी हम डालेंगे इसमें बारीक कटी हुई शिमला मिर्च और ये मटर, और साथ ही डाल देंगे टमाटर। सब्जियां आप अपनी इच्छा के अकॉर्डिंग ले सकते हो, आप जो भी सब्जी पसंद करते हो उसे बा-, उसे भाजी में डाल सकते हो। थोड़ा सा नमक डाल देंगे ताकि सब्जी हमारी जल्दी से पक जाए और लगातार चलाते हुए इन्हें हम अच्छे से पकाएंगे। यहाँ पर डालेंगे थोड़ी सी लाल मिर्च। यहाँ पे आप कश्मीरी मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हो, अगर आपको कलर पसंद है तो आप यहाँ पे कश्मीरी मिर्च डाल लीजिए। और ये मैश किए हुए आलू, गोभी और गाजर, इन्हें भी हम डाल देंगे। अब ये डाल देते हैं हम पाव भाजी मसाला, साथ ही थोड़ा सा बटर और डाल देंगे। और ये आलूओं को मैश करने वाला है, इसे हम अच्छे से दबा दबा करके सारी सब्जियों को अच्छे से मैश कर लेंगे। थोड़ा सा डालेंगे इसमें हम पानी और दो से तीन मिनट तक इसे हम पकने देते हैं। सब्जी हमारी अच्छे से मैश हो जाएगी और अच्छे से पक जाएगी तो भाजी का स्वाद दुगना हो जाएगा। देखिए अच्छे से भाजी बन करके तैयार हो चुकी है। अब डाल देते हैं इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। मैंने ज़्यादा कलर का यहाँ इस्तेमाल नहीं किया है, एकदम सादा भाजी बना करके तैयार की है। अब लेते हैं यहाँ हम पाव। तवा पर डालेंगे थोड़ा सा हम घी। ये मैंने यहाँ पे बटर का इस्तेमाल किया है, आप चाहे तो घी का भी यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हो। पलटते हुए इसे हम दोनों तरफ अच्छे से सेंक लेंगे। इस तरह दबा दबा कर हमें सेंक लेना है। ये पाव भी हमारे अच्छे से सिक चुके हैं। अब इन्हें हम एक प्लेट में निकाल देते हैं। पाव भाजी बन करके तैयार है। आप भी बनाइए, खाइए और हमें comment करके ज़रूर बताइए। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।